हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने एक आलू छील लिया है और ये मुनगा हमने लिया है। तो ये देखिए, हम मुनगा को आपको इस तरह से कट करके दिखाते हैं। इस तरह से काटना है और इसको, इसके जो हरा भरा पार्ट होता है ना, ग्रीन पार्ट, इसको इस तरह से छील लेना है। ये देखिए, इसी तरह से सारे मुनगे हमने कट कर लिए हैं। अब हम इसे पानी पर डाल देंगे। लगभग हमने इसको पाँच मिनट डुबा कर रखा। अब हम इसको इस तरह से प्लेट पर निकाल लेंगे। ये देखिए, एक आलू हमने लिया है, इसे हमने पहले ही छील लिया है। अब इसको इस तरह से इसके स्लाइस काट देंगे। इस तरह से कट कर लेना है। ये सब्ज़ी खाने में बड़ी ही मज़ेदार होती है। तो ये देखिए, आलू को हमने कट कर लिया है। अब इसे भी पानी से निकाल लेंगे। तो ये देखिए, हमने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है और हमने सरसों का तेल लिया है। अब हम इसमें सरसों के सीड्स डाल दिए। प्याज हमने लंबे लंबे काट लिए हैं और इसको इस तरह से गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, सुनहरा कलर आ गया है प्याज का। अब हम इसमें मेथी भाजी इस तरह से डाल देंगे। इसको इस तरह से चला लेना है। अब हम इसमें आलू मुनगा को डाल देंगे। इस तरह से इसको मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर के लिए इसे फ्राई कर लेना है। लगभग हमने इसे पाँच मिनट फ्राई किया। अब हम इसमें लहसुन प्याज का इस तरह से पेस्ट डाल दिए।
लगभग
एक मिनट इसको और पका लेंगे।
ये देखिए, इस तरह से इसको फ्राई कर लेना। अब इसमें हल्दी का पाउडर, मिर्ची पाउडर, नमक हमने स्वाद के अनुसार डाला है और ये टमाटर हमने लिया है। टमाटर हम इस तरह से हाथों से ही इस तरह से दबा दबा के डालेंगे। इसे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। ग्राइंड किए हुए टमाटर हम जब डालते हैं ना पीस करके तो उसमें खाने में उतना मज़ा नहीं आता। सब्जी में इसी तरह का टमाटर डालने से बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। तो ये देखिए, इसको इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे और इसको फिर से एक बार अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे। अब हम इसमें पानी हमने करीब दो गिलास डाला है और इसको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर देंगे और लगभग हम इसको पंद्रह मिनट पकने के लिए ढक देंगे। तो अब देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है। ये देखिए इसको इस तरह से एक बार फिर से मिक्स कर लेना है और इसमें जो हमने आलू डाला है ना, वो आलू हम थोड़े से निकाल लेंगे और इसको इस तरह से दबा दबा कर इसको रस में मिक्स कर देंगे। इस तरह से दबा लेना है।
ये देखिए, रस में मिक्स करके इसे क्या होता है ना, सब्ज़ी जो है गाढ़ी गाढ़ी हो जाती है और खाने में बड़ी ही मज़ेदार लगती है।
तो इस तरह से आलू को मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच मिनट खुला छोड़ देंगे। तो ये देखिए, हम इसे आपको सर्व करके दिखाते हैं। देखने में ही बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ये बनाने में भी बहुत ही आसान सी recipe है। तो दोस्तों, आपको हमारी recipe कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye.